चीन में निमोनिया का नया खत्रा एक खतरनाक रोप लेता जा रहा है जिसके जद में मासूम आ रहे हैं ये खत्रा सिर्फ चीन ही नहीं बलकि पूरी दुनिया पर मंडराने लगा है वहीं भारत भी इसे लेकर खासा फिक्रवंद है यही वज़े है कि केंडर सरकार एक्टिव हो गई है इसी कड़ी में केंडर सरकार ने राज्यों को एडवाईजरी जारी की है असल में स्वास्ते मंत्राले ने राज्यों से वाइरल बुखार और सांस से जुड़ी बिमारियों पर अलट रहने के निर्देश दिये है इस पर कहा गया है कि सभी तरह के बुखार की मॉनिटरिंग करें बच्चों और किशोरों में बुखार के मामनों पर निगरानी रखने के निर्देश दिये गए है स्वास्ते मंत्राले के निसार घबराने वाली कोई बात नहीं है लेकिन सचीत रहना ज़रूरी है केंद्र ने राज्यों से अस्पतालों की तैयारियों की समिक्षा करने को कहा है बेट्स, मास्क, ऑक्सीजन, एंटिबायोटिक दवाई, वेंटिलेटर्स जैसी चीजों को चेक करने को कहा गया है इसके अलावा किसी बड़ी बीमारी के फैलने को लेकर अस्पतालों में तैयारी करने के लिए भी कहा गया है सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी इलनिस यानि ऐसे आर आई के मामलों को उराज्ये में मौझूद वाईरस रिसर्च लैब से शेयर करने को कहा गया है उनके सेम्पल सरकारी वाईरल लैब को देने के निर्देश लिए गए जिससे किसी नए वाईरस की चांच और फैचान हो पाए मेडिकल एक्सपर्ट भी मानते हैं कि अभी ये बहुत शुरुवाती दौर है लेहाजा इससे घबराने की जरूरत नहीं है एक इंफ्लुएंजा का इंफ्लुएंजा एक का एक सब टाइप है जो नॉर्मली बड्स में देखा जाता है उसको एविन फ्लू बोलते हैं और इसका अगर साइंटिफिक नेम देखे तो एच 9N2 है ये नॉर्मली बड्स में होता है पर कभी-कभी जब बीमार होते हैं और फीवराना, खासी होना, शरीर का दर्द होना और निमोनिया के कारण उसके सास लेने में तकलिफ होना ये में में इसके लक्षन है डब्ल्यू एचो ने भी चीन से इस बीमारी से जूरी जानकारिया मांगी है इसकी वज़य है दुनिया की फिक्र वो ये कि अगर बच्चों तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें